नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूँ Sheela. मेरे channel पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी को होली की हार्दिक शुभकामनाएँ। तो कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब अच्छे होंगे। आज मैं बनाने जा रही हूँ मैदे की मठरी। तो इसे मैंने कैसे बनाया है आप सबको दिखाने जा रही हूँ। तो ये देखिए मैंने इसमें क्या क्या डाला है मैं आपको बता रही हूँ। तो ये देखिए मैंने आधा किलो मैदा ले लिया है और इसे अच्छे से छान कर रख लिया है। और इसमें मैं पचास ग्राम सूजी डालूँगी। सूजी डालने से बढ़िया खस्ता मठरी बनती है फ्रेंड्स। तो सूजी तो मैं डालती हूँ, मठरी वगैरह बनाती हूँ तो। और ये देखिए इसमें मैंने कलौंजी डाल रही हूँ, लगभग एक छोटा चम्मच से भी कम है। और इसमें मैं देसी घी डालूँगी जो मैंने गरम करके रख लिया है। तो ये देखिए मैं इसमें लगभग सौ ग्राम घी है उसको मैं डाल रही हूँ। और इसे मैं मैं थोड़ा सा नमक डालूँगी, लगभग एक चम्मच के लगभग नमक डालूँगी। तो ये देखिए सभी चीज़ें मैंने डाल दी है। नमक बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, अपने स्वाद के अनुसार ही नमक डालें फ्रेंड्स। इसके बाद मैं अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लूँगी। इसे मोयन देना भी बोलते हैं। तो इसे कम से कम दस मिनट तक तो ज़रूर मिक्स करें। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए, पेड़े की तरह बनने लगे, तो उसके बाद इसमें नॉर्मल पानी से गूँथेंगे। तो इसे मिक्स करना बहुत ज़रूरी होता है, मिक्स करने में टाइम दे। तो ये देखिए मैंने अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लिया है। और ये देखिए पेड़े की तरह ये बनने लगा है। इस तरह आप बनने लगे तो समझ जाइए आपका मोयन तैयार है। अब मैं इसमें नॉर्मल पानी डालूँगी। नॉर्मल पानी डाल के इसे अच्छी तरह से गूँथ लूँगी। इसे थोड़ा सख्त ही गूँथना है फ्रेंड, गीला नहीं करना है। अगर आप लूज कर देंगे तो फिर ये अच्छे से बनेगा नहीं। तो ये देखिए मैंने इसे थोड़ा सख्त डो तैयार कर लिया है।
ये देखिए इस तरह से इसे मैं 10 मिनट तक छोड़ दूँगी रेस्ट करने के लिए, ताकि जो भी मैंने डाला है आइटम फॉर्मेट हो जाए अच्छे से। तो ये देखिए मैंने रोटी की तरह बेल लिया है, हल्की इसकी मोटाई है, ज़्यादा पतला भी नहीं करना है और ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है। तो इस तरह से पहले बेल लें। और ये देखिए मैंने एक हाजमोला की शीशी का ढक्कन है, मैं उसी से बनाने जा रही हूँ। तो ये देखिए ये बिल्कुल काजू के शेप में कटेगा। ये देखिए इसे काजू मठरी भी बोलते हैं। तो ये देखिए बिल्कुल काजू की तरह कट रहा है, बहुत ही आसान तरीके से कट जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। तो ये देखिए इस तरह से मैंने काट लिया है सब। ये देखिए काट कर मैंने तैयार कर लिया है। इसे काजू मठरी भी बोलते हैं। देखने में अच्छा लगता है, सुंदर दिखता है। तो इस तरह से मैंने सारे मठरी काट कर रख ली हूँ। और काटने में भी फ्रेंड ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बहुत ही आसानी से कट जाता है। तो ये देखिए मैंने सारी मठरी काट के तैयार करके रख ली हूँ। अब मैं गैस पे कढ़ाई चढ़ा दी हूँ, उस पर ऑयल डाल दिया है मैंने। ऑयल आप कुछ किसी भी ऑयल ले सकते हैं, चाहे आप इसे घी घी में भी फ्राई कर सकते हैं, पर मैं इसमें मूंगफली के तेल में बना रही हूँ, ऑयल में बना रही हूँ। तो ये देखिए ऑयल अच्छे से गर्म हो जाने के बाद ही डालिएगा फ्रेंड्स। ये देखिए मैं डाल रही हूँ। अब हम इसे अच्छे तरह से चलाएंगे। डालने के बाद इसे चलाना ज़रूरी है फ्रेंड्स, जो एक में चिपके रहते हैं ना, अलग हो जाते हैं। तो इस तरह से आप इसे डालने के बाद अच्छी तरह से चलाते रहें, ताकि मठरी जो एक में सट गई है वो अलग हो जाए। तो ऐसे देखिए इस तरह से आप चलाएं, ऐसे चलाते रहना है। आप चलाएंगे नहीं ना तो एक तरफ वाइट हो जाएगा और एक तरफ ब्राउन हो जाएगा। तो चलाते रहना है ताकि ये अच्छी तरह से चारों तरफ से पक जाए। और देखिए फ्रेंड्स देखने में कितनी सुंदर लग रही है काजू मठरी। तो इसे चलाते रहना है बराबर से।
और मीडियम आंच कर देना है, क्योंकि थोड़ा सा पकने में टाइम लगता है, तो मीडियम आंच की आंच पे ही इसे पकाएं। ये देखिए, और बीच बीच में चलाते रहें। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह का कलर आ जाए तो हम इसे निकाल लेंगे ऑयल से। ये देखिए, इस तरह का कलर आ जाना चाहिए। ये देखिए फ्रेंड्स, देखने में कितनी अच्छी लग रही है और खाने में भी बहुत स्वादिष्ट होती है फ्रेंड्स। वैसे अजवाइन डालकर भी बनाते हैं, पर हमारे यहाँ कलौंजी डाल के बनाया जाता है, मंगरेल डाल के। तो इसका टेस्ट फ्रेंड्स बहुत अच्छा आता है, चाय वाय के साथ खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो हमारे यहाँ तो होली पे ऐसे ही बनता है मंगरेल डाल के। तो आप भी इस तरह से बना के देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होती है ये वाली मठरी। ये देखिए, देखने में कितना प्यारा लग रहा है, बिल्कुल काजू की जैसे लग रहा है। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दिएगा और प्लीज़ मेरे channel को सब्सक्राइब।